SP City सोनम कुमार तथा SDM बाजगा अनराग जैन के नेत्रत्व में कैंट थाने के पुलिस ने गोल घर छेत्र में पैदल गस्त किया जिसके संबंद में SP City सोनम कुमार ने बताये कि जंता को सुरक्षा का एहसास दिलाने के लिए यह जाग रुक करने के लिए यह पैदल मार्श निकाला गया है उन्होंने कहा कि बिना पार्किंग में खड़े वाहनों का चालान किया गया तथा जो लोग बिना मास्क की घूम रहे हैं ऐसे व्यक्तियों का भी चालान किया गया उन्होंने कहा कि सहर में जितने भी अतिक्रमर हुए हैं उन पर भी कारवाई करके हटाये ज रहा है उन्होंने कहा कि प्रयास है कि सभी लोग मास्क पहन कर चले जिससे संक्रमर को फैनले से रोका जा सके इस औसर पर स्चियो कैंट अजय कुमार सिंग कैंट अनप्रभार अनिल कुमार उपाध्याय सहित नगर निगम के प्रवत्तन दल के कमश्वारी मौजूद रहे इस संबन में गुरकपूर निउस से बात करते हुए स्पी सिटी सोनम कुमार वा स्टेम बासगा अनुराग जैन ने कहा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो जोड़िकर दो भाला इजेनली वाला इसनी पिर्धा भाला इसके चानलीजाई नेरिकर खाया जो भी जाति में हुआने उग्याई विए कर दो कर दो दो कि आदेली जातर। प्रवाइब जागरत करने के लिए निगाला गया है ने सीव साब ने जोएन किया इनको भी तिखा रहे हैं शहर का छेत्र यहां पर जो भी समस्या है पार्किंग की समस्या है वीना मास्क के लोग घूम रहे हैं उनका भी चलान करा जाएगा अत्तिक्रमन पर भी कारवाई की इस तरह की सारी कारवाई किया जाएगा ताकि शहर की जो विवस्ता है वो सुद्र हो सबीए चुनाव भी है चुनाव मूखीता तो ग्रामी शेत्र में है पर हम शहर में भी पैदल गर्श निकाल रहे है ताकि यहां पर भी कोई समस्या न रहे है तो इस पे सेटी सरके निर्देशन में यहां पर शहर की यादायाद विवस्ता और चुनाव में और यातायाद विवस्ता और अतिकरमन की कारवाही को अटाने की लिए यह पैदल मर्श निकाला जा रहा है साथ में कोई की जो गाइड़लाईस आरी है उसके लिए भी इसलिए ये पैदल गश्ट निकाली जा दिए है